सो हेलो गाइस, कैसे हो यार आप सब। सो दोस्तों आज अपन बात करने वाले हैं डिफेंस के ऊपर, how to defence in basketball, कि कैसे डिफेंस किया जाए जिससे आप किसी भी ऑफेंसिव प्लेयर को रोक सकते हो। क्या Fundamentals होते हैं जो आपको फॉलो करने होते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको अवॉइड करनी होती है। तो बिना टाइम वेस्ट करे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज मैं इस वीडियो को तीन पार्ट में डिवाइड करूंगा। सबसे पहले अपन बात करेंगे डिफेंसिव स्टांस पे, सेकंड हम बात करने वाले हैं फुटवर्क पे, और तीसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट है फाउल पे, कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो डिफेंस करते वक्त आपको अवॉइड करनी होती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि हर एक चीज़ एक दूसरे से लिंक है, मिस मत करना। सो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं हम स्टांस पे। सो बास्केटबॉल में दो स्टांस होते हैं गाइस। एक होता है अपवर्ड स्टांस जिसके अंदर आपको नीज को बेंड ज़्यादा रखना पड़ता है, बैक स्ट्रेट रहती है, हैंड्स ओपन रहते हैं। आपने ये पोजीशंस देखी होगी काफ़ी बार, कुछ इस तरीके से वो शफल करते हैं मैच के अंदर जब भी डिफेंस करना होता है। दूसरे स्टांस पे हम चलते हैं, दूसरा होता है फॉरवर्ड स्टांस। सो गाइस जब फॉरवर्ड स्टांस की बात करते हैं हम तो हमारे नीज ज़्यादा बेंड नहीं रहते हैं, लेकिन जो हमारा हिप है वो काफ़ी रोटेट हो जाता है, चेस्ट ग्राउंड के पैरेलल चला जाता है लाइक this. आपने देखा होगा ये स्टांस जो एथलेटिक प्लेयर्स होते हैं, कोबी ब्रायंट, माइकल जॉर्डन और बहुत सारे प्लेयर हैं, केविन गार्नेट, ये सभी प्लेयर्स फॉरवर्ड स्टांस का यूज़ करते थे ताकि इनके लिए इजी हो जाता है डिफेंस करना, शफलिंग फास्ट हो जाती है इस केस में, और मैं ऑफेंसिव प्लेयर से ज़्यादा बेंड हो जाता हूँ बिना किसी परेशानी के। तो आपकी बॉडी टाइप के अकॉर्डिंग मैटर करता है कि आपको कौन सा डिफेंस चूज़ करना है, अपवर्ड या फॉरवर्ड। जो थोड़े स्लो हैं उनको अपवर्ड स्टांस यूज़ करना चाहिए, जो थोड़े क्विक हैं, स्टील करने में एक्टिव हैं, उनको फॉरवर्ड स्टांस यूज़ करना चाहिए। नाउ दोनों ही स्टांस के अंदर दोस्तों आपको कुछ की पॉइंट्स का ध्यान में रखना होता है कि मेरे जो लेग्स हैं वो शोल्डर विड्थ से थोड़े से वाइड ओपन होने चाहिए, ये अगर कम रहेंगे तो प्रॉब्लम होगी डिफेंस करने में, ज़्यादा रहेंगे तो कवर अप करने में प्रॉब्लम होगी। तो आपको शोल्डर विड्थ जितने लेग्स को ओपन करना है या उससे थोड़े से वाइड, और डिफेंसिव स्टांस हमेशा वही रखना होता है जिसमें आप कंफर्टेबल फील कर रहे हो। सब प्लेयर का अलग-अलग स्टांस होता है, तो आपका स्टांस आपको खुद को डिसाइड करना है। नाउ हमेशा आपको अपने नीज को थोड़ा बहुत बेंड रखना होता है क्योंकि उससे आप क्विक अच्छे से रिएक्ट कर सकते हो, स्ट्रेट नहीं रहना है। नाउ अब आपको चूज करना है कि अपर बॉडी को आपको अपर स्टांस में रखना है या फॉरवर्ड स्टांस में रखना है। Now second topic पे चलते हैं दोस्तों, शफल, कि बास्केटबॉल में शफल कैसे किया जाता है। सो गाइज अगर मुझे यहाँ से शफल करनी होती तो अगर मुझे राइट साइड जाना है तो मैं राइट लेग फर्स्ट रखूँगा, लेफ्ट साइड जाना है तो लेफ्ट लेग फर्स्ट रखूँगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर मैं यहाँ से शफल कर रहा होता, अगर मुझे इस साइड शिफ्ट होना है राइट साइड, तो राइट लाइक this, मुझे लेफ्ट शिफ्ट करना है, सी लेफ्ट। नाउ अब आप मेरा जो सेकंड स्टेप देखेंगे वो काफ़ी मैटर करता है दोस्तों, कि मैं जो सेकंड स्टेप है, अगर मैं यहाँ से इधर शफल कर रहा हूँ तो सेकंड लेग यहाँ नहीं रख रहा हूँ, सेकंड लेग हमेशा हाफ आ रहा है और मेरी बॉडी को बैलेंस कर रहा है। सी अगर मैं फास्ट करता तो कुछ इस तरीके से करता, तो आप देख रहे होंगे ये डिफेंसिव शफल मैटर करता है क्योंकि इसके अंदर आप रन भी कर सकते हो। अगर मुझे रन करना होता, see again yes. So guys अगर आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है तो कुछ इस तरीके से आप फ्री थ्रो लाइन पे आ सकते हो और शफल प्रैक्टिस करनी है। So yes, now again yes, so now little bit faster faster. So इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है डिफेंसिव शफल की। नाउ दोस्तों जिसने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो यहाँ मैं एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मेंशन करने जा रहा हूँ जो 99% प्लेयर्स गलती करते हैं, चाहे वो बिगनर हो चाहे वो एडवांस हो, सभी ये गलती करते हैं, वो आपको अवॉइड करनी है। सो गाइज अब मैच के अंदर जब हम डिफेंस कर रहे होते हैं, कुछ इस तरीके से अगर मैं डिफेंस कर रहा हूँ, अगर ये प्लेयर यहाँ से ड्राइव पे चला जाता है तो हम उस केस में कैसे डिफेंस करते हैं, आप सब भी वैसे ही कर रहे होंगे। सपोज़ अगर मैं यहाँ डिफेंस कर रहा हूँ और अगर ये यहाँ से ड्रिबल करके कोई भी मूव बना के अगर इधर जा रहा है, सो यस सी हर कोई ऐसे ही डिफेंस करता है। अगर मैं इसको विदाउट ड्रिबल, लाइव बॉल नहीं है, अगर मैं सिंपल डिफेंस कर रहा हूँ, जाना इनसाइड, तो मैं सी कुछ इस तरीके से डिफेंस पे आऊँगा। सो दोस्तों ये बिल्कुल गलत होता है। ऑफेंसिव प्लेयर को हमेशा आप लेन दे देते हो। आप अब नोटिस करना कि मैं यहाँ पे क्या गलती कर रहा था, मैं यहाँ डिफेंस कर रहा हूँ, जैसे ही अंदर जाने लगा, सी मैंने लेग्स को कैसे ओपन किया है, सीधी स्ट्रेट लेना है, ये बास्केट मारेगा ही मारेगा, कितना भी रन कर लो। तो ये गलती आपको नहीं करनी होती। तो शफल एंड रन में सारे प्लेयर्स ये गलती करते हैं। तो आपको क्या करना होता है, तो अगर आपको शफल और रन करना होता, स्विच करना होता, तो गाइज अगर मैं यहाँ से स्विच कर रहा होता, सो ऑफकोर्स ये बात है ये वाला लेग मेरा शिफ्ट हो रहा है, तो ये लेग मैं वहीं शिफ्ट करूँगा जहाँ पे ये रखा हुआ था, इसी की लाइन में मुझे शिफ्ट करना है, दूसरे लेग की लाइन में नहीं करना होता। सी कितनी ओपन लेन मिल जाती है। तो अगर मैं यहाँ से शिफ्ट कर रहा होता, now go सी, Now cover up हो गया डिफेंसिव प्लेयर। तो इस चीज़ का आपको मेन ध्यान रखना है। सबसे मेजर मिस्टेक जो अवॉइड करनी है, वापस देख लो, अगर मैं यहाँ से पैर रखता तो यहाँ नहीं रखता, सी यहाँ से गो नाउ, यस। नाउ दोस्तों next topic blocking foul. Defence के अंदर हर प्लेयर करता है जो आपको नहीं करनी होती। सी गाइज, अगर मैं यहाँ डिफेंस कर रहा हूँ और ये प्लेयर बीट कर जाता है तो मैं कभी भी इसको कुछ इस तरीके से नहीं रोकूंगा। मुझे मेरी पूरी बॉडी इसके आगे लानी पड़ेगी। हाफ बॉडी जाना, हाफ बॉडी लाता तो ये ब्लॉकिंग फाउल हो गया है। तो अगर आपको इसके सामने आना है डिफेंस करने तो पूरी बॉडी को लाना, तो मैं पूरी बॉडी को लाता, तब ये फाउल नहीं होगा। और ये हाथ निकालना तो बंद ही कर दो कि अगर ये यहाँ से डिफेंस पे जा रहा है, ये फाउल है दोस्तों। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट सेक्शन में बताया करो दोस्तों, क्योंकि उससे आपके डाउट क्लियर होंगे। और अगर आप चाहते हैं कि मैं डिफेंस के एडवांस वर्जन पे और जाऊं, ये डिफेंस का सिर्फ लेवल वन था, आप चाहते हैं मैं इसके और लेवल पे जाऊं, तो कम से कम मुझे इस वीडियो पे थाउजेंड लाइक चाहिए, तभी मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा इस टॉपिक पे। Thank you so much guys for watching this video.